Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरीके से आप लोग अपने आने वाले टेंथ बोर्ड के एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे होंगे। हमारे चैनल पे ऑलमोस्ट सभी वीडियोस प्रेजेंट है, सभी चैप्टर्स के पिछले साल तक मेहनत करके पूरा वीडियोस अपलोड करके हमने रखा हुआ है दोस्तों, तो अच्छी तरीके से पढ़ाई आप कर रहे होंगे। जो न्यू बैच के वीडियोस है वो भी कंटिन्यूअसली आ रहे हैं, तो बस इतना ही बोलना चाहूंगा कि कंटिन्यूअस हम मेहनत कर रहे हैं आप लोग के लिए, तो आप भी अपने आप के लिए अच्छे मार्क्स लाने के लिए 90-95% स्कोर करने के लिए अच्छे से अच्छे पढ़ाई करते रहो, वॉच करो हमारे वीडियोस को, कॉन्सेप्ट को क्लियर करो, अच्छी तरीके से लर्न करते रहो, ठीक है। और साथ ही मैं आपको एक और चीज बता दूं कि हमने टेंथ स्टैंडर्ड के लिए स्ट्रैटेजी वीडियो आप लोग जो कंटिन्यूस डिमांड कर रहे थे ना कितने दिनों से यार, आप लोग के लिए पूरा board examination point of view इतना मस्त एकदम अच्छे तरीके से आप लोग के लिए एक स्ट्रैटेजी वीडियो हमने तैयार किया है, हमने अपलोड किया है कुछ दिन पहले। आप जाके देखो हमारे वीडियो सेक्शन के अंदर या फिर लाइव सेक्शन में जाना, लाइव सेक्शन में हमने लाइव किया था उस वीडियो को, उस वीडियो को हमने लाइव पढ़ाया था आप लोग को स्ट्रैटेजी वीडियो, तो लाइव सेक्शन में चले जाना। आपको पता है ना अभी सिस्टम चेंज हो गया यूट्यूब का, तो पहले आपको वीडियो सेक्शन में सब दिख जाते थे, लेकिन अभी वीडियो के बाजू में शॉर्ट्स दिखता है, शॉर्ट्स के बाजू में लाइव दिखता है, तो वो लाइव सेक्शन में आप जाओगे तो हमारा जो टेंथ स्टैंडर्ड का जो स्ट्रैटेजी वीडियो हमने जो लाइव लिया था वो आपको दिख जाएगा। तो उसको देखो वीडियो को, छोटा वीडियो है लेकिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप वो देख के स्ट्रैटेजी फॉलो करते हो तो यार नाइनटी नाइनटी फाइव परसेंट जो आप इमेजिन कर रहे हो लेकर आने के लिए वो बिंदास लेकर आ सकते हो, होगा पॉसिबल अगर आप करने की कोशिश करोगे तो, ठीक है। तो जरूर से कर देना। चलो फिर वीडियो की शुरुआत करेंगे, लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगेन आप Instagram पे अभी तक मुझे फॉलो नहीं करते हो तो जरूर से कर लेना, एक फैमिली वहां पे भी कंप्लीट होगी। आपका सवाल आपका जो भी रहेगा आप मुझे वहां पे भी पूछ सकते हो, link is also given in the description box. चलिए शुरुआत करते हैं, क्या लाया हूं आज, Financial planning. जी हां दोस्तों, Financial planning की बात कर रहे हैं हम लोग। अब ये जो Financial planning है ना, ये बहुत ज्यादा दिलचस्प है। क्यों? क्योंकि यार देखो पिछले साल तक ये फाइनेंशियल चैप्टर ना, Financial planning चैप्टर को स्किप कर दिया गया था, यानी कि कोविड का टाइम चल रहा था तो 25% सिलेबस रिड्यूस किया गया था हर सब्जेक्ट में से। लेकिन आपको एक जान के हैरानी होगी या फिर जिनको पता होगा तो बहुत अच्छी बात है कि हमने JR Tutorials ने पूरा का पूरा 100% सिलेबस पढ़ाया था। भले ही हमें पता था कि 25% सिलेबस रिड्यूस है, कोविड के टाइम लगभग 2-3 चैप्टर हर सब्जेक्ट में से निकाले गए हैं, खासकर मैथ्स में से 2 चैप्टर निकाले गए थे, chapter number 4 and chapter number 6 निकाला था मैथ्स पार्ट 1 में, वैसे मैथ्स पार्ट 2 में भी निकाला था। लेकिन फिर भी हमने जितने भी चैप्टर्स आपके सिलेबस में है ना वो पूरा चैप्टर पहले ही पढ़ा के कंप्लीट किया हुआ है, यानी ये Financial planning चैप्टर हम पढ़ा चुके हैं, कंप्लीट कर चुके हैं। आप जाके वीडियोस देखो, हमारे वीडियोस है, लेकिन अभी दोबारा से पढ़ाने जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि जैसा कि आप जानते हो नया बैच, नया डिजिटल बोर्ड, तो नया बैच चल रहा है जिसमें हम लोग चैप्टर नंबर 4 Financial planning भी पहुंच गए और ये भी ज्यादा नहीं, 4 से 5 लेक्चर के अंदर हमारा ये पूरा चैप्टर कंप्लीट होएगा। जैसे कि आप जानते हो छोटा चैप्टर है, इफेक्टिव चैप्टर है, थ्योरेटिकल मोस्टली पार्ट है इसके अंदर, तो सब चीज खत्म हो जाएगा। तो बस बने रहना हमारे साथ, आगे के ऐसे चैप्टर्स कंटिन्यूस आ रहे हैं साइंस के, मैथ्स के, बस पढ़ाई करते रहो, इतना ही बोलना चाहूंगा, और अच्छे से अच्छे स्कोर करना, ठीक है। चलिए शुरुआत करेंगे। चलो तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जीएसटी। इस चैप्टर का सबसे पहला पार्ट है GST. What do you mean by GST? GST का फुल फॉर्म होता है दोस्तों गुड्स एंड सर्विस टैक्स। देखो अब ये जो है ना, मैं बहुत ज्यादा एकदम डीप में नहीं पढ़ाने वाला आपको, क्योंकि ये चैप्टर में उतना ही आपको पढ़ना चाहिए जितना आपको स्कोर करने में हेल्प हो, ठीक है। तो उतनी सब चीजें बताने जा रहा हूं, और ये जो चीजें अगर आप समझ लोगे तो आपके अपने लाइफ के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा और साथ ही में आपकी एग्जाम प्रिपरेशन के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो जीएसटी है क्या? गुड्स एंड सर्विस टैक्स। तो एक्चुअल में ये जो जीएसटी है ना, इसका जो अपडेशन है, या फिर अब मैं बोलूं ये जीएसटी को लागू कब किया गया था, एक डेट था, आप देखोगे फर्स्ट ऑफ जुलाई 2017, ये जो डेट देख पा रहे हो आप लोग, फर्स्ट ऑफ जुलाई 2017 से जीएसटी को लागू किया गया हमारे भारत देश में। तो आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि सर ये जो 2017 फर्स्ट जुलाई था उसके पहले क्या होता था? तो मैं आपको बता दूं, देखो दुनिया में ना टैक्स का सिस्टम बहुत पहले से चलता आ रहा है, मतलब जब से हिंदुस्तान बना है या फिर जब से मतलब मानव जाति आए हैं तब से ये टैक्स का सिस्टम होता है। तो अर्लियर टाइम्स में क्या होता था कि जब राजा महाराजा होते थे, एकदम पहले के जमाने में राजा महाराजा जब होते थे तो अपनी प्रजा की वो देखभाल करते थे, जो भी सड़क बनाना है, ठीक है, और जो भी चीजें उपलब्ध करानी है, कुछ सर्विस मुहैया कराना है, जो भी कुछ फसल के लिए काम करवाना है, ये सभी चीज ना दोस्तों वो राजा करवाता था। लेकिन वो बदले में वो पैसा इतना डाल रहा है राजा, राजा जो है ना, राजा राजा कैसे बनता है? एक राजा, एक महाराज जिसको हम लोग बोलते हैं ना, महाराज की जय हो, ऐसा बोलते हैं हम लोग, तो वो महाराज कैसे बना? वो महाराज आपके पैसों से तो बना है। सरकार कैसे बनती है? आपके पैसे से, आपसे, आपके टैक्स से तो बनती है, है कि नहीं? तो वही चीज है, फ्लैशबैक में थोड़ा जा रहा हूं लेके आप लोग को, लेकिन आऊंगा वापस से। देखो अब उस टाइम पे जब राजा महाराजा होते थे तो वो बहुत सारी चीजें करवाते थे, लेकिन वो पैसा आपके जेब से आता था। कैसे? क्योंकि देखो अर्लियर टाइम्स में ना पैसा नहीं चलता था, अर्लियर टाइम से पैसा नहीं चलता था। तो एक्चुअल में क्या होता था उस टाइम पे कि जो भी किसान होते थे, समझ लो मैं, आप, आपके पेरेंट्स, आपके पेरेंट्स के पेरेंट्स के, बहुत पुरानी वाली जनरेशन, मतलब चार पांच पीढ़ी पहले, तो वो सिर्फ और सिर्फ खेती करते थे। हमको सिर्फ एक ही काम करना आता था, खेती करना। हम खेती करते थे, अनाज को उगाते थे। और अर्लियर टाइम्स में बार्टर सिस्टम चलता था। बार्टर सिस्टम मतलब क्या होता था कि अगर मैं गेहूं उगा रहा हूं तो मुझे चावल की भी जरूरत होगी, तो मैंने क्या किया, आधा गेहूं, समझ लो मैं सौ क्विंटल, सौ क्विंटल गेहूं मैं प्रोड्यूस करता हूं हर साल, तो मैं सौ क्विंटल में से यार मैं अगर बीस क्विंटल भी खाऊंगा तो भी मेरा गुजारा हो जाएगा। तो मैं बीस क्विंटल को अपने खाने के लिए रखूंगा, बचा हुआ अस्सी क्विंटल को मैं बेचूंगा। लेकिन बेच के पैसा नहीं मिलता था, तो वो टाइम पे बार्टर सिस्टम चलता था। तो अस्सी क्विंटल वो लोग क्या करते थे, बार्टर करते थे। बार्टर मतलब तू मेरा गेहूं ले, बदले में मुझे चावल दे। तो ऐसे ही होता था, लोग गेहूं के बदले चावल, चावल के बदले बाजरा, बाजरा के बदले जवार, उसके बदले नील, इस प्रकार की कई सारी चीजें होती थी, बार्टर सिस्टम में चलता था। लेकिन जो राजा है वो देखभाल भी करता है, दुश्मनी से आप लोग को बचाता भी है, ठीक है ना, प्रजा, प्रजा को बचाता है दुश्मनों से, लड़ाइयां लड़ता है, तो उसके लिए भी पैसा चाहिए ना, पैसा मतलब कुछ तो चाहिए। तो वो राजा क्या करता था, अपने किसानों से कर लेता था, कर यानी टैक्स, वो लेता था, टैक्स दो, तुम मुझे टैक्स दो। वो एक मूवी बनी है इसके ऊपर, तुम मुझे तीन गुना लगान देगा, याद आ गया, लगान मूवी बनी है इसके ऊपर। तो अगर कोई भी शासक है पहले महाराजा लोग होते थे, उसके बाद कौन आए, मुगल्स लोग आए, मुगल्स लोग भी टैक्स वसूलते थे, मुगल्स के बाद अंग्रेज लोग आए। तो अंग्रेज का हम लोग ज्यादा एग्जांपल देते हैं क्योंकि ये ज्यादा पुराना नहीं है, लगभग डेढ़ सौ दो सौ साल पुराना है, हमारे देश में अंग्रेज राज करके गए, ठीक है। तो अंग्रेज क्या करते थे, हमारे देश भारत देश में लूटते भी थे, डायरेक्टली लूटते भी थे, और एक टाइम पे बोलते थे कि हम आपकी रक्षा कर रहे हैं, बाकी जो दूसरे देश से घुसपैठिए जो आ रहे हैं उनसे रक्षा कर रहे हैं। तो जबरदस्ती वो लोग टैक्सेस लेते थे, ठीक है। लैंड पॉलिसी निकाला था, लैंड रेवेन्यू सिस्टम एंड क्या क्या रेवेन्यू सिस्टम जो आपने हिस्ट्री में पढ़ा है, मैंने भी पढ़ाया हुआ हिस्ट्री आप लोग को, आपने देखा था ये सब चीजें, ठीक है। तो वो जो टैक्सेस होता था उससे उनका घर चलता था। घर मतलब घर मतलब क्या है यार, एक आदमी से इतना ले रहा है मतलब कितने आदमी है, तो सोचो यार घर के अंदर कितना पैसे जमा होते होंगे। तो उस टाइम पे वैसा चलता था, गेहूं चावल उस प्रकार का लगान होता था। लेकिन जब गवर्नमेंट बनी, भारत देश आजाद हुआ या फिर कोई भी देश आजाद हुआ, गवर्नमेंट बनी, पैसा छपने लगा, पैसा छपता था ना, पैसा बनने लगा। तो जब पैसा बनने लगा तो गवर्नमेंट ने सोचा कि यार हर इंसान अपना अपना पैसा कमा रहा है, अभी आप भी कमा रहे हो, मैं भी कमा रहा हूं, तो यार इस चीज पे ना टैक्स देना पड़ेगा आप लोगों को, क्योंकि गवर्नमेंट को चलानी है। गवर्नमेंट ब्रिज बनाती है, गवर्नमेंट रोड्स बनाती है, गवर्नमेंट लोकल ट्रेन चलाती है, रेलवे चलाती है, ट्रेन चलाती है, ट्रैक्स बनाती है, फ्लाईओवर्स बनाती है, एरोप्लेन चलवाती है, ये सब गवर्नमेंट ही तो करती है ना। तो उनके पास पैसा कहां से आएगा? आप नहीं दोगे तो गवर्नमेंट चलेगी कैसे? सोचो, आपके देश में जो सरकार चलती है ना, आपकी बार कौन सी सरकार, तो वाली जो गवर्नमेंट चलती है, करेक्ट है, तो वो गवर्नमेंट चलने के लिए पैसा लगता है, और पैसा कहां से आता है? हम सभी के जेब से। जितने भी हम एडल्ट लोग हैं जो काम करते हैं उनके जेब से वो टैक्स जाता है, और वही टैक्स का पैसा गवर्नमेंट क्या करती है, अपने चीजों में इस्तेमाल करती है, पब्लिक वेलफेयर के लिए इस्तेमाल करती है। और कुछ ऐसे भी नेता होते हैं जो जेब में भर के भाग जाते हैं। <laughs> एग्जाम्पल तो आपको पता ही है कौन है, ठीक है ना, वो टेंशन नहीं लेने का उस सब चीज का। तो तो अर्लियर टाइम में जो जीएसटी था वो नहीं था, सत्रह के पहले जीएसटी नहीं था। उस टाइम पे अलग अलग टैक्सेस होते थे। एक्साइज ड्यूटी एक अलग टैक्स मानते थे, कस्टम ड्यूटी कोई चीज बाहर देश से अगर लेके आओ तो उसका भी पैसा टैक्स देना पड़ता था, सर्विस कुछ करा रहे हो उसका पैसा अलग टैक्स भरना पड़ता था, सीएसटी यानी कि that is central sales tax भरना पड़ता था आपको, वैल्यू एडेड टैक्स वीएटी जिसको बोलते थे, ऑक्ट्राई ड्यूटी होता था, कोई लग्जरी आइटम खरीद रहे हो तो उसके बदले टैक्स देना पड़ेगा, और ऐसे कई सारे और भी बहुत सारे टैक्सेस होते थे। तो वो जो टैक्सेस होते थे गवर्नमेंट ना कंफ्यूज होती थी, यहां से टैक्स आ रहा है, इसका टैक्स है, ऐसा टैक्स है, इसका अलग टैक्स है, इसका अलग प्रकार का टैक्स, इसका अलग प्रकार का, बहुत ज्यादा दिमाग खराब होता था। तो गवर्नमेंट ने सोचा, जब ये हमारी गवर्नमेंट थी, अभी जो चल रही है करंट गवर्नमेंट, बीजेपी की गवर्नमेंट चल रही है बराबर, तो उस टाइम पे 2017 में भी बीजेपी गवर्नमेंट थी, तो इस फाइनेंशियल मिनिस्टर्स इस प्रकार के लोग बैठते हैं मीटिंग में, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना ये जितने भी टैक्सेस है इनको एक साथ कर दिया जाए, जितने भी टैक्सेस है उनको एक साथ क्लब कर दिया जाए और उसको एक कॉमन नाम दे दिया जाए। तो उन्होंने वही काम किया और नाम रख दिया गुड्स एंड सर्विस टैक्स। नाम में क्या है देखो, गुड्स भी है मतलब कोई भी सामान खरीदो उसका टैक्स, या फिर कोई भी सर्विस करा लो उसका टैक्स, तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स जिसको जीएसटी कहा जाता है, ठीक है। तो क्या कहते हैं कि जो टैक्सेस थे जो पहले होते थे, एक्साइज ड्यूटी होता था पहले, कस्टम ड्यूटी होता था, वैल्यू एडेड टैक्स होता था, एंटरटेनमेंट, आप पिक्चर देखने जाते हो उसका भी जीएसटी लगता है, पता है कि नहीं आपको, एंटरटेनमेंट टैक्स हो गया, सेंट्रल सेल्स टैक्स हो गया, सर्विस टैक्स हो गया, ऑक्ट्राई ड्यूटी हो गया। तो ये जितने भी टैक्स थे ये सभी को किसमें कंसीडर कर दिया गया, जीएसटी के अंदर कंसीडर कर दिया गया। और स्लोगन क्या था उनका, बोलने का तरीका क्या था, जीएसटी इज वन नेशन, मतलब भारत देश एक ही है ना, पूरे भारत देश एक ही है, तो हर देश में, मतलब पूरे देश में अलग अलग टैक्स क्यों? वन नेशन वन टैक्स। क्या बोला उन्होंने? One tax one market one nation, one nation one tax one market. तो उस प्रकार से वो चीजें फैलाई गई और जीएसटी को लागू कर दिया गया फर्स्ट जुलाई से दो हज़ार सत्रह से ये चीज अभी भी चल रहा है। ठीक है, समझ में आ गया बेसिक जीएसटी क्या होता है, कैसे लागू हुआ, पहले कैसा था, समझ में आ गया जीएसटी। अब आगे बढ़ जाते हैं, देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या बोलता है कि यहां पे जीएसटी जो होता है ना वो जनरली दो टाइप के होते हैं। ठीक है, जीएसटी जो चार्ज किया जाता है हमसे, हम जैसे आम नागरिक से, वो क्या होता है, दो टाइप के होते हैं। कौन कौन से दो टाइप है जीएसटी के? एक है सीजीएसटी, एक है एक है सीजीएसटी जिसको हम लोग बोलते हैं central goods and service tax. क्या बोलते हैं दोस्तों? Central goods and service tax. ठीक है, समझ में आ रहा है। और दूसरा होता है एसजीएसटी जिसको हम लोग बोलते हैं state goods and service tax. समझ में आ रहा है दो चीज क्या बता रहा हूं मैं? दो टाइप के जनरली टैक्स होता है, एक होता है सीजीएसटी, दूसरा होता है एसजीएसटी। सीजीएसटी यानी central goods and service tax. तो सीजीएसटी सेंट्रल का मतलब होता है जो हमारी मेन गवर्नमेंट है, जो पूरी सरकार है, जो पूरे भारत देश को चला रहा है। कौन चला रहा है आज के डेट में? बीजेपी, बीजेपी गवर्नमेंट चला रही है। हो सकता है आने वाले पांच साल में चेंज भी हो जाए, नो प्रॉब्लम। ठीक है, चेंज होती रहती है, सरकारें आएंगी सरकारें जाएंगी, होता रहता है वो। ठीक है, डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी है ना, डेमोक्रेटिक कंट्री होएगा। ठीक है, तो central goods and service tax मतलब एक टैक्स का हिस्सा कौन लेता है? पूरा देश का जो सेंट्रल गवर्नमेंट चला रहा है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो पैसा लेगा। और दूसरा कौन लेगा? State, state goods and service tax, मतलब कुछ हिस्सा स्टेट रखेगा जो स्टेट में हो। जैसे आप महाराष्ट्र में हो तो महाराष्ट्र भी, महाराष्ट्र का जो स्टेट गवर्नमेंट है वो भी कुछ हिस्सा लेगा टैक्स का, और कुछ हिस्सा कौन लेगा? पूरा भारत देश का जो गवर्नमेंट है वो लेगा। इस प्रकार से होता है। और जनरली दोनों का डिवीजन जो होता है वो आधा आधा होता है, दोनों का जो डिवीजन है आधा आधा होता है। लेट सपोज कि समझ लो कि कोई चीज है बीस रुपए की, या फिर समझ लो कोई चीज है सौ रुपए की, बेस्ट एग्जांपल देता हूं। चलो, कोई चीज है आपके पास सौ रुपए की, अब सौ रुपए की कोई चीज है और आपने बेचा इसको समझ लो सौ रुपए में, तो फाइव परसेंट इसके ऊपर जीएसटी लगने वाला है। समझ लो कोई भी चीज है, हम लोग देखेंगे कि कौन से चीज के ऊपर कितना परसेंट जीएसटी लगता है, वो हम लोग आगे देखने वाले, मजेदार चीज है, देख लेना। लेकिन समझ लो सौ रुपए की चीज है, उसके ऊपर पांच परसेंट क्या लगने वाला है? जीएसटी जो है वो लगने वाला है। पांच परसेंट क्या लगने वाला है? जीएसटी लगने वाला है। अब ये जो पांच परसेंट जीएसटी लगेगा तो कैसे निकलोगे आप, कैसे निकालोगे? फाइव परसेंट मतलब five upon hundred multiply by hundred, मतलब हंड्रेड हंड्रेड कैंसिल, कितना बचा? पांच, मतलब पांच रुपया जो है वो टोटल जीएसटी हो गया। लेकिन जैसे मैंने बोला कि इसमें सीजीएसटी भी है और एसजीएसटी भी है, तो इसका आधा हो जाएगा, तो पांच रुपए का आधा five by two rupees CGST होगा, पांच बाई टू मतलब आगे एसजीएसटी होगा। मतलब इन शॉर्ट दो अढ़ाई रुपया आपको स्टेट को देना पड़ेगा और अढ़ाई रुपया आपको किसको देना पड़ेगा?
सेंट्रल गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। लेकिन आप अलग अलग नहीं दोगे, वो एक ही बार आपसे चार्ज किया जाएगा, फिर बाद में वो डिफरेंशिएट हो जाता है, वो गवर्नमेंट का सिस्टम है, कंट्रोलिंग होता है, उस हिसाब से होता है। करेक्ट है सीजीएसटी एसजीएसटी। चलो आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट। अब यहां पे अगला जो टॉपिक है वो है जीएसटीआईएन। अब जीएसटीआईएन मतलब होता है, फुल फॉर्म इसका अगर मैं बोलूं तो वो होता है दोस्तों goods and service tax identification number. क्या होता है दोस्तों? जीएसटी मतलब गुड्स एंड सर्विस टैक्स और आईएन का मतलब होता है आइडेंटिफिकेशन नंबर। अब क्या होता है, बहुत सारे बिजनेसेस होते हैं, बहुत सारे डीलर्स होते हैं, बिजनेस होते हैं, अगर उनका प्रीवियस ईयर का जो ओवरऑल इनकम है वो अगर 20 लाख से ऊपर जा रहा है according to this, according to your syllabus, ठीक है, 20 लाख से अगर ऊपर जा रहा है तो उनको मैंडेटरी हो जाता है कि जीएसटीआईएन उनको रखना पड़ेगा। ठीक है, क्या होता है जीएसटीआईएन? कि जीएसटी आइडेंटिफिकेशन नंबर। जैसे एक पर्सनल लेवल पे पैन कार्ड होता है, हमारे पास क्या होता है, एक इंसान के पास, इंडिविजुअल आदमी के पास पैन कार्ड होता है, पैन नंबर, ठीक है ना, परमानेंट अकाउंट नंबर बोलते हैं जिसको, PAN, PAN card. PAN card बनवाते हो ना जो 18 साल के ऊपर हो जाते हैं, ठीक है, वो सब चीज हमारे बैंक से लिंक होते हैं, कितना पैसा आ रहा है सब खबर रखता है गवर्नमेंट, ठीक है। अब यहां पे क्या होता है कि जो ये जीएसटीआईएन है ये किसके लिए होता है? बिजनेसेस के लिए होता है, जो बिजनेस करते हैं, बड़े बड़े डीलर्स होते हैं, ऑफिसेस होते हैं उनके, इस प्रकार के लोग जीएसटीआईएन रखते हैं ताकि जीएसटी उनका एक तरीके से रिफंड भी हो सके और जीएसटी में उनका कुछ अगर भरना होता है तो वो भर भी सके। तो किस प्रकार होता है, देखो जीएसटीआईएन एक एग्जांपल यहां पे दिख रहा है आपको, this is this is the GSTIN. तो एक्चुअल में क्या होता है कि जीएसटीआईएन एक लगभग कितना डिजिट का होता है, देखो यहां पे ध्यान से, अगर आप ध्यान से देखोगे तो जीएसटीआईएन, ठीक है, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, पंद्रह डिजिट के आसपास का एक नंबर होता है जीएसटीआईएन, ठीक है, पंद्रह डिजिट का एक नंबर होता है, जिसमें आप देखोगे एक एग्जांपल यहां पे दिया हुआ है। तो जो यहां पे जो दस डिजिट जो होता है ना वो पैन कार्ड होता है। मतलब अब देखो पैन कार्ड ना दो टाइप का बनता है, एक पैन कार्ड होता है जो इंडिविजुअल होता है और एक पैन कार्ड होता है जो बिजनेस के लिए भी बनता है। समझ में आ रहा है? तो उसमें ना जो भी फर्म रहेगा, जो भी कंपनी है, जो भी डीलर है, जो भी बिजनेस है ना, उसका दस डिजिट का पैन कार्ड रहेगा। मतलब समझ लो कि यहां से यहां तक जो आपको दिख रहा है, ये जो आपको दिख रहा है ए से लेके यहां तक, ये जो पोर्शन है ये किसका रहेगा, ये पैन कार्ड का नंबर रहेगा। स्टार्टिंग का जो दो डिजिट रहता है वो क्या बताता है, two digits for the state code. जैसे हम महाराष्ट्र में है तो हमारे महाराष्ट्र का जो कोड है वो है 27, तो 27 is the state code for Maharashtra. कैसे पता चलेगा कि कौन से स्टेट का जीएसटी है, कौन से स्टेट का बिजनेस है वो? तो 27 लिखा है अगर उसके जीएसटी नंबर में, ये पूरा जीएसटी नंबर है, ये पूरे जीएसटी में अगर आगे 27 लिखा हुआ है तो 27 क्या है, ये एक ऐसा कोड है जो बताता है कि ये पर्टिकुलर जीएसटीआईएन जो है वो किसका है, महाराष्ट्र का है। तो from 27 one can understand that a person on a firm register in Maharashtra, Maharashtra में इसका रजिस्ट्रेशन हुआ है, ऐसा पता चलता है जीएसटी नंबर देख के। समझ में आ गया, जीएसटी आइडेंटिफिकेशन नंबर देख के। तो ये समझ में आ गया, स्टार्टिंग का दो डिजिट स्टेट का कोड है, उसके बाद जो 10 डिजिट होता है वो पैन कार्ड होता है, पैन नंबर होता है। समझ में आ रहा है, जो भी कंपनी का रहेगा। उसके बाद जो वन लिखा रहता है ये रिप्रेजेंट करता है वन रजिस्ट्रेशन, कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं उस कार्ड से, जीएसटी नंबर से वन रजिस्ट्रेशन हुए तो यहाँ पे वन आ गया। उसके बाद यहाँ पे जेड, तो एक ऐसा नंबर रहता है जो कि सबके लिए कॉमन होता है, uniform for all by default. By default ये नंबर जेड जो है वो आता ही आता है सब में, ठीक है। जितने भी आप जीएसटी देखोगे बाय डिफॉल्ट जो जेड है वो आपको देखने मिल जाएगा जीएसटी आईएन में। अगर आपके आसपास किसी का रहेगा, बहुत सारे दुकान के बाहर जीएसटी नंबर लिखा होता है तो आप देख लेना जाके, आपको पता चल जाएगा। एंड लास्ट में लिखा है फाइव, तो फाइव क्या करता है, ये सम डिजिट कंफर्म्स करता है validity of GST when enter on GST portal, ठीक है ना। ये हमारा जीएसटी पोर्टल पे पता चलता है कि एक सम डिजिट कितना है उसके हिसाब से, ठीक है। तो ये होता है जीएसटी आईएन नंबर जो ज्यादातर बिजनेस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। समझ में आ गया जीएसटी? ओके, चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब जैसा कि मैंने बोला जीएसटी पढ़ने के बाद हम पढ़ने वाले हैं कि जीएसटी में कौन से सामान पे या फिर कौन से सर्विस पे, गुड्स पे या फिर सर्विस पे कितना टक्का, कितना परसेंटेज जीएसटी हमें भरना होता है, ठीक है, वो हम पढ़ने जा रहे हैं। ध्यान से देखना, टोटल पांच ऐसे कैटेगरीज है जो हमें पढ़ना है। ध्यान से देखना पांच कैटेगरी कौन कौन से। सबसे पहला जो कैटेगरी है वो जीरो रेटेड। जीरो रेटेड मतलब एक रुपया भी हम लोग को जीएसटी भरने की जरूरत नहीं है उस कैटेगरी में। लेकिन दोस्तों ये जो चीजें आप पढ़ रहे हो ना अभी फिलहाल में, ये आप लोग का सिलेबस जो है ना ये थोड़ा पुराना है, भले आप लोग 2022 में भी पढ़ रहे हो लेकिन ना इसमें बहुत सारे चेंजेस आ चुके हैं। मैं आपको चेंजेस नहीं बताऊंगा क्योंकि आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे नहीं तो, तो हमको तो यही पढ़ना है, हमको तो इसी के अकॉर्डिंगली पढ़ना है ना, क्योंकि आपके सिलेबस के हिसाब से आपको बोर्ड में लिखना है आपको, ठीक है। लेकिन ना चेंजेस ना बहुत सारे हुए हैं, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर मैं बताऊंगा दूध दही जीएसटी में डाल दिया गया है, तो ऐसे कई सारी चीजें हैं जो हम लोग आज के डेट में अपडेट हो चुके हैं, क्योंकि ये हर साल चेंज होता रहता है, हर साल चेंज होता है। लेकिन ये आपका सिलेबस लगभग दो चार साल पुराना है तो उसके हिसाब से हमें पढ़ना पड़ता है और आपको पढ़ाना भी पड़ता है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, देखो ध्यान से। अब जीरो रेटेड में मतलब क्या है, ऐसे कैटेगरी जिसमें कोई भी जीएसटी हमें देने की जरूरत नहीं है, जैसे कि जीरो परसेंट। जीरो परसेंट कौन से कौन से चीज है, तो एसेंशियल कमोडिटीज जैसे कि फूड ग्रेन्स, चावल दाल गेहूं, फूड ग्रेन्स जो होते हैं पैसा नहीं देना है उसमें। फ्रूट्स खरीदने जाओगे जीएसटी नहीं भरना है, सब्जी खरीद रहे हो, दूध खरीद रहे हो, सॉल्ट मटके खरीद रहे हो, इसमें पैसा नहीं देना है, कोई भी जीएसटी आपसे नहीं मांगेगा। सर्विसेज कौन कौन से हैं, चैरिटेबल ट्रस्ट अगर आप चला रहे हो उसमें नहीं देना पड़ेगा। पानी की ट्रांसपोर्ट करते हो, इधर उधर पानी को लेके जाते हो लेकर आते हो, रोड्स का यूज कर रहे हो, ब्रिज का यूज कर, पब्लिक लाइब्रेरी हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, ठीक है ना, एजुकेशन हेल्थ केयर सर्विस चला रहे हो, तो इसमें कोई भी जीएसटी नहीं लगेगा। एजुकेशन सर्विस या फिर आपका जो भी ये सर्विस है इसमें आपको पैसे यानी जीएसटी के तौर पे भरने की जरूरत नहीं, क्योंकि इसमें जीएसटी जीरो परसेंट है। समझ में आ गया, ये चीज क्लियर है आप लोग के लिए, क्लियर है। तो ये हो गया पहला कैटेगरी। लेकिन इसमें जैसे मैंने बोला दूध दही, आज के रेट में ना दूध दही पे भी टैक्सेस आ गए, मतलब जीएसटी लग गए हैं, पांच परसेंट के आसपास कुछ है, मुझे याद नहीं है, उतना ही है, ठीक है। अब दूसरा कैटेगरी है लो रेटेड, मतलब जीएसटी तो है लेकिन थोड़ा सा कम है, लो रेटेड है, मतलब कितना है, सिर्फ पांच परसेंट। पांच परसेंट आपको जीएसटी भरना पड़ेगा अगर आप वो सामान खरीद रहे हो या फिर वो सर्विस यूज कर रहे हो तो। कौन कौन सी है, जैसे कि commonly use item LPG cylinder, आपके घर में हर महीने सिलेंडर भरवाते हो आप लोग, जो भी एजेंसी का है सिलेंडर भरवाते हो कि नहीं सिलेंडर, जिससे खाना बनाते हो ना, गैस का सिलेंडर आता है बाटला, उस पर जीएसटी लगता है। समझ लो आठ सौ रुपए का सिलेंडर है तो उसके ऊपर समझ लो और तीस चालीस रुपए लगता है। क्यों? क्योंकि वो जीएसटी है, उतना पैसा लेता है हमसे, वो आठ सौ चालीस रुपए लेता है। लेकिन आठ सौ चालीस रुपए वो हमसे जो ले रहा है ना, उसका प्राइस आठ सौ ही है, लेकिन वो तीस चालीस रुपए किसको जा रहा है? गवर्नमेंट को जा रहा है, ऐसा याद रखना, ठीक है। फिर चाय हो गया, टी कॉफी हो गया, हनी हो गया, ऑयल हो गया, फ्रोजन वेजिटेबल्स हो गया, मसाले हो गए, मिठाइयां हो गई, ये सभी पे पांच परसेंट जीएसटी लगता है अकॉर्डिंग टू दिस, याद रखना, ठीक है। सर्विस कौन कौन से, जैसे रेलवे ट्रांसपोर्ट सिस्टम हो गया, बस सिस्टम हो गया, बस का हो गया, टैक्सी हो गया, एयर ट्रांसपोर्ट, हवाई जहाज से उड़ते हो वो भी इकोनॉमिक क्लास, हाँ इकोनॉमिक क्लास कैटेगरी होता है। एरोप्लेन सब जाते हैं ना तो टिकट होता है, एक इकोनॉमिक गरीब वाला हम जैसे लोग के लिए, ठीक है, इकोनॉमिक क्लास होता है, और एक बिजनेस क्लास होता है जो बड़े बड़े बिजनेसमैन लोग ट्रैवल करते हैं, मस्त एकदम थाट से एसी वेसी एकदम लगा के ऐसा लेट के जाते हैं आराम से एरोप्लेन में, ठीक है। तो बिजनेस क्लास तो उनके लिए अलग है। तो होटल खाना जो आप होटल में खाना खाने जाते हो ना, होटल्स प्रोवाइडिंग फूड, होटल में खाना खाने जाते हो, बी एवरेज यानी कि जो भी आप कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक पीते हो ना, ये सभी को पांच परसेंट जीएसटी भरना पड़ता है, करेक्ट है, याद रहेगा। नेक्स्ट कैटेगरी ये है स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड रेटेड, मतलब इसमें बारह परसेंट जीएसटी भरना पड़ता है, बारह परसेंट जीएसटी लगता है। कौन कौन सी चीजें हैं इसमें, जैसे बटर, बटर खाते हो, मक्खन, बटर हो गया, घी हो गया, ड्राई फ्रूट्स, काजू बादाम खाते हो ना, जाम हो गया, जेली हो गया, सॉस हो गया, पिकल्स हो गया, मोबाइल फोन्स, ये सभी पे बारह परसेंट जीएसटी। आप देखो कभी मोबाइल फोन ऑर्डर करते होंगे आप किस, किसी से भी, अमेज़न से या फिर किसी से भी करते होंगे ना, उसमें देखना पूरा बिल जब आता है ना, इनवॉइस जिसको बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, इनवॉइस। इनवॉइस का मतलब उसमें पूरा डिटेल्स लिखा रहता है आपका, वो दाम कितना है, कितना जीएसटी, सी जीएसटी, एस जीएसटी कितना लगा, वो सब लिखा रहता है उसमें। तो ये जो चीजें होती है ना, इस पे बारह परसेंट लगता है। सर्विस कौन कौन सी होती है, जैसे जॉब वर्क हो गया प्रिंटिंग का, गेस्ट हाउस हो गया, ठीक है ना, कंस्ट्रक्शन बिजनेस हो गया, ये सब पे बारह परसेंट जीएसटी जो है वो लगता है, करेक्ट है। कितना लगता है, बारह परसेंट जो जीएसटी है वो भरना पड़ता है, याद रहेगा, याद रहेगा दोस्तों, बिल्कुल अच्छी तरीके से इसको पढ़ लेना है आपको, कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। ओके, अब देखो यहां पे क्या बोल रहा था मैं, ये हो गया first and second and third, zero टक्के वाला, पांच टक्के वाला, बारह टक्के वाला, लेकिन और दो कैटेगरी है, इसको भी देख लो। अब नेक्स्ट दो कैटेगरी है, ये बहुत ज्यादा हाईली रेटेड है। अब देखो क्या है, स्टैंडर्ड रेटेड स्लैब टू, मतलब स्टैंडर्ड रेटेड है लेकिन थोड़ा इसका परसेंटेज ज्यादा है, कितना परसेंट है, एटीन परसेंट, ठीक है। और ये जो है इसमें कौन कौन से सामान या फिर सर्विस आते हैं वो देखो, तो मार्बल हो गया, जो मार्बल खरीदते हैं ना हम लोग, टाइल्स लगाते हैं, मार्बल्स हो गया, ग्रेनाइट हो गया, परफ्यूम्स हो गया, लोहे के मेटल्स, नॉट लोहा, मेटल्स के जो आइटम्स होते हैं महंगे महंगे, कंप्यूटर, प्रिंटर, मॉनिटर, सीसीटीवी, ये सभी पे हम लोग को अठारह परसेंट जीएसटी लगता है दोस्तों। वही सर्विस की बात करें, कुरियर सर्विस हो गया, आउटडोर केटरिंग हो गया, सर्कस हो गया, ड्रामा हो गया, सिनेमा हो गया, ये सभी पे अठारह परसेंट जीएसटी लगता है, ठीक है ना। इसके लिए ये सब चीजें महंगी होती है, करेक्ट है। जितना ज्यादा जीएसटी उतना महंगा ना, समझ में आ रहा है। वैसे ही लास्ट है हाईली रेटेड, हाईली रेटेड मतलब बहुत ज्यादा जीएसटी भैया, अट्ठाईस परसेंट जीएसटी। सोचो यार, सौ रुपए का सामान है तो अट्ठाईस रुपया सिर्फ जीएसटी अलग से भरना पड़ेगा, सोचो <laughs> अट्ठाईस परसेंट जीएसटी। कौन कौन सी चीजें आती है, लग्जरी आइटम आता है इसमें, जैसे मोटरसाइकिल आ गया, स्पेयर पार्ट्स, गाड़ियों का स्पेयर पार्ट्स होता है, लग्जरी कार, आपने देखा है कोई कोई कार चार चार करोड़ की कार होती है और उसके ऊपर एक एक करोड़ रुपया जीएसटी लग जाता है, जीएसटी या फिर कस्टम ड्यूटी जो भी है उसके अंदर सब लग जाता है। पान मसाला, इतने महंगे महंगे पान मसाला होते हैं, उसके ऊपर जीएसटी लगता है। वैक्यूम क्लीनर हो गया, फ्रिज हो गया, मशीन हो गया, वॉशिंग मशीन, एसी, वॉशर, ये सभी चीज इसके अंदर आते हैं जिसके ऊपर अट्ठाईस टक्का ट्वेंटी एट परसेंटेज एक्स्ट्रा जीएसटी लगता है। फाइव स्टार होटल सर्विस में देखो, फाइव स्टार होटल यार बड़े बड़े लोग जाते हैं वहां पे, ठीक है। मैं अपने लाइफ में सिर्फ एक बार गया हूं वैसे फाइव स्टार होटल, वो भी खुद के लिए नहीं गया था, मेरे जीजा जी जो रहते दिल्ली में, वो आए थे मुंबई में एक मीटिंग के लिए, तो उन्होंने मुझे बुलाया था, तो मैं पहली बार फाइव स्टार होटल का मैंने मुंह देखा था। मुंबई में जुहू चौपाटी, जस्ट जुहू चौपाटी है ना, उसके पीछे एक होटल है नोवेटेल, नोवेटेल नाम का, तो उसमें मैं जा चुका हूँ, ठीक है। तो मैंने देखा था यार क्या होटल है यार, मजा आ गया था देख के, ठीक है। तो उसके लिए भी अट्ठाईस परसेंट जीएसटी लगता है, ठीक है। वाटर पार्क जो आप जाते हो ना मस्त स्विमिंग पूल में वाटर पार्क स्लाइडिंग करने, थीम पार्क, कसिनो, कसिनो में गया था मैं अभी गोवा में, ठीक है। तो ये सभी चीज में कितना लगता है, अट्ठाईस परसेंट लगता है। याद रहेगा ये सब चीज, क्लियर है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ये सब चीज अच्छी तरीके से इसको करके याद करके आप रख सकते हो। करेक्ट है, क्लियर है, समझ में आ गया। चलो अब आगे बढ़ जाते हैं। ये सभी चीज थ्योरेटिकल चीज थी, समझ में आ गया होगा, माइंड में डाल लिया, आपके लिए भी अच्छा है और आपको इस चैप्टर को प्रिपेयर करने के लिए भी अच्छा है। अब नेक्स्ट चीज है आज के इस वीडियो का आखिरी पॉइंट, जो कि है कि अगर बाई चांस कोई भी एक पर्टिकुलर डीलर है, एजेंसी है, कोई भी चीज है, उसको कितना परसेंटेज भरना है उसके हिसाब से दिया है, तो हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो एक लाइव एग्जांपल लेकर आया हूं, इसमें हम लोग सॉल्व करेंगे आपके लिए। जैसे कि एक एग्जांपल क्या बोल रहा है यहाँ पे, देखो उसको समझो ध्यान से। साई फोन एजेंसी, एक फोन एजेंसी है जो फोन बेचता है, साई फोन नाम का, ठीक है। ये एलपीजी सिलेंडर सप्लाई करता है, सॉरी गलती से यहां पे क्या लिखा है, एलपीजी सिलेंडर, लेकिन यहां पे क्या आ जाएगा, फोन सर्विस आ जाएगा, ठीक है। हमने मैंने करेक्शन किया है ना, मैंने क्वेश्चन को चेंज किया है, क्योंकि नॉर्मली जो सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू है सेम क्वेश्चन है, लेकिन हमने क्या किया थोड़ा सा इसके अंदर चेंजेस लाने की कोशिश की है ताकि यार आप लोग को थोड़ा और अलग तरीके का एग्जांपल दिया जाए, ठीक है। तो समझ लो कि जो साई फोन एजेंसी है, समझ लो एलपीजी सिलेंडर बेचता है, consumer for taxable value of 545, तो उसका जो टैक्सेबल वैल्यू है वो कितने का है दोस्तों, 545 का, ठीक है। तो यहां पे उसका टैक्सेबल वैल्यू कितना है, 545 का। तो मैं एक्चुअली क्या बोल सकता हूं कि आ, उसके ऊपर जो जीएसटी चार्ज किया गया, मतलब जीएसटी जो रेट है उसका, जीएसटी रेट कितना है दोस्तों, फाइव परसेंट है, ऐसा बोल के रखा है, ये हमने निकाला नहीं है, ये बोल के रखा है GST charge पांच percent. What is the amount of CGST and SGST, हम लोग को क्या निकालना है, सीजीएसटी निकालना है, एसजीएसटी कैलकुलेट करना है। चलो ठीक है। What is the total amount paid by the consumer, total amount भी निकालना है, कितना पैसा कंज्यूमर को भरना पड़ा, और find the amount of GST, total GST और टोटल अमाउंट दोनों ही हम लोग को पता लगाना है, ठीक है। पता लगा सकते हैं। तो सबसे पहले टोटल रेट कितना है जीएसटी का, जीएसटी रेट पांच परसेंट है, तो सीजीएसटी कितना होगा उसका आधा, तो सीजीएसटी होगा टू पॉइंट फाइव परसेंट। टोटल पांच परसेंट है तो सीजीएसटी उसका आधा होगा, और वैसे ही एसजीएसटी भी उसका आधा होगा।
ठीक है, तो चलो कैलकुलेट करो टोटल अमाउंट कितना है। टोटल अमाउंट कितना है 545, total taxable amount, taxable amount, ठीक है, टोटल टैक्सेबल अमाउंट। एक होता है अमाउंट, एक होता है टैक्सेबल अमाउंट। अमाउंट मतलब जो आ रहा है, लेकिन उसमें भी यार कुछ चीजें आप खर्च कर रहे हो ना, एक्सपेंसेस माइनस करोगे, बाकी सब दिखाओगे, तब जाके टोटल टैक्सेबल अमाउंट दिखेगा। टोटल टैक्सेबल अमाउंट कितना है 545 रुपीज। तो हमारा अगर मुझे टैक्स निकालना है, सॉरी सीजीएसटी निकालना है, ठीक है, तो CGST is equal to 2.5%, मतलब 2.5 अपॉन 100 मल्टीप्लाई बाय this value 545 करके देखो, ये वैल्यू करके देखो, आपका आंसर जो है वो आ जाएगा। ठीक है, तो करो फटाफट से, आपका आंसर आ जाएगा। तो नॉर्मली कैलकुलेशन हमने कर रखा है, तो सीजीएसटी का जो वैल्यू है जो हमने कैलकुलेट करके रखा हुआ है, इसको सॉल्व करोगे ना, बहुत इजी है सॉल्व करना, मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा आप लोग का, इसके लिए मैं फटाफट करा रहा हूं। 13.63 है, 13.63, इसको जब आप मल्टीप्लाई करके सॉल्व करोगे तो 13.63 रुपीज आ रहा है। तो सीजीएसटी का वैल्यू आ गया 13.63 रुपीज, ठीक है, 13.63 रुपीज आ गया सीजीएसटी का। तो मुझे बताओ कि सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों सेम ही होते हैं ना, CGST is equal to SGST, तो कितना आ जाएगा एसजीएसटी का वैल्यू भी 13.63 रुपीज। तो ये आ गया हमारा सीजीएसटी और एसजीएसटी, ठीक है, समझ में आ गया। अब टोटल जीएसटी कितना होगा, टोटल जीएसटी, टोटल जीएसटी कितना होगा मुझे बताओ। Total GST is equal to CGST plus SGST, समझ में आ रहा है। सीजीएसटी और एसजीएसटी को प्लस कर दो तो कितना है 13.63 प्लस 13.63, तो इसका वैल्यू आ जाएगा 27 पॉइंट, 27 पॉइंट कितना आ रहा है, 27.26 आ रहा है, ठीक है। ये आप कर लेना फटाफट कैलकुलेशन, 27.26 रुपीस, मतलब उस इंसान ने जो 545 रुपीस का वो चीजें हैं उसके ऊपर उसको 27.2 रुपीस भी भरना पड़ेगा, मतलब टोटल जीएसटी इसका ये हो गया। ये क्या है उसका टोटल जीएसटी, टोटल जीएसटी है ये। लेकिन अब टोटल अमाउंट कितना आएगा, total amount is equal to, पहले अमाउंट कितना था 545, अब जीएसटी ऐड हो गया उसमें 27.26 ऐड हो गया, कितना आ जाएगा टोटल, ये दोनों को प्लस कर दो, टोटल आ जाएगा आप लोग का जो कि मैंने लिखा हुआ है यहां पे, कितना आ रहा है टोटल, दैट इज 572.26, ठीक है। ज्यादा टाइम नहीं लिया मैंने, फटाफट से इसको बता दिया आपको प्लस करके, ये आप लोग कर लेना प्लस करके। तो समझ में आया क्वेश्चन क्या था कि एक एजेंसी जो है 545 उसका टैक्सेबल अमाउंट है, लेकिन भैया उसको टैक्स भी भरना पड़ेगा, कौन सा, जीएसटी वाला। तो सीजीएसटी अलग एसजीएसटी अलग, दोनों मिला के सत्ताईस रुपया छब्बीस पैसा उसको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, मतलब 545 प्लस 27.26 मतलब 572.26 रुपीस उसको एक्स्ट्रा, मतलब पूरा मिला के देना पड़ेगा। क्लियर है, समझ में आ गया दोस्तों। तो यही था हमारा लेक्चर वीडियो पहला इस चैप्टर का। उम्मीद करता हूं कि इतना बेहतरीन तरीके से आपको ये लेक्चर पढ़ के मजा आ गया होगा, पूरा जीएसटी क्लियर हो गया होगा, उसका सब टॉपिक्स, जीएसटी कौन से कौन से टाइप्स के होते हैं, ये सभी चीज क्लियर हो गया होगा, और साथ ही में कैसे कैलकुलेट किया जाता है सीजीएसटी, एसजीएसटी या फिर जो भी चीज है ये आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ आज का लेक्चर होता है समाप्त। ऐसे ही और भी वीडियोस कंटिन्यूअस आते रहेंगे तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। तो आज के लिए ये वीडियो इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, और अगर फर्स्ट टाइम आए चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना, क्योंकि वन मिलियन की जो रेस है अब आपके हाथ में है। फटाफट से चैनल को यार पहुंचा दो वन मिलियन तक, और ये वीडियो को भी जितना हो सके शेयर करते रहना, ठीक है। तो गाइस जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.